Rajasthan में सचिन पायलट बनाम अशोक गहलोत का मामला ठंडा पड़ता नजर नहीं आ रहा, बल्कि और गरमाने वाला है। इस बीच सचिन पायलट की मांग को लेकर भाजपा ने भी कांग्रेस पर निशाना साधा है। भाजपा ने कहा कि गहलोत किसी भी तरह सचिन पायलट को आगे नहीं आने देना चाहते हैं। भाजपा ने तंज कसते हुए कहा कि शीर्ष नेतृत्व सचिन पायलट को मीठी गोली देता रहा है। भाजपा विधायक ने कहा कि इस अंतर्विरोध से कांग्रेस पाताल में चली जाएगी। दरअसल rajasthan में इसी साल के अंत तक विधानसभा चुनाव होने, ऐसे में धीरे धीरे राजनीतिक सरगर्मियां भी तेज होने लगी है। इस बीच कांग्रेस के दिग्गज नेता और पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने एक बार फिर विधायक दल की बैठक में शामिल नहीं होने वाले सीएम अशोक गहलोत के खेमे के विधायकों के खिलाफ कार्रवाई की मांग उठा दी। उन्होंने सीएम गहलोत के समर्थक विधायकों पर कार्रवाई में देरी पर सवाल उठाए। सचिन पायलट ने 25 सितंबर को विधायक दल की बैठक का बहिष्कार करने वाले मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के समर्थक नेताओं के जल्द अनुशासनात्मक कार्रवाई की मांग की। पायलट के द्वारा दिए गए बयान के बाद एक बार फिर rajasthan कांग्रेस की सियासत में उबाल है। पायलट का यह बयान ऐसे समय में आया है जब गहलोत सरकार अपना बजट पेश कर चुकी है और प्रदेश अब चुनाव की तरफ बढ़ रहा है। इस बीच सवाल यह भी उठने लगा है कि विधानसभा चुनाव से पहले सचिन पायलट या अशोक गहलोत सीएम पद के लिए पार्टी किसे चुनेगी। वहीं BJP इस मामले को लेकर वेट एंड वॉच की स्थिति में यह बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है, इसको मैं जरा डिटेल में आपको समझाता हूं। लेकिन भाजपा विधायक देवनानी ने जो कुछ कहा है पहले वो समझ लीजिए। इस अंतर्विरोध से कांग्रेस पाताल में चली जाएगी, वो ये कह रहे हैं, और ये कांग्रेस पाताल में चली जाएगी स्टेटमेंट के मायने क्या है वो समझिए। दरअसल कांग्रेस की गुटबाजी को लेकर BJP की तरफ से भी कमेंट आ रहे हैं, खासतौर पर पायलट को लेकर। और पायलट को लेकर पहले भी कई बार बातें कही जा चुकी हैं BJP की तरफ से, कांग्रेस पर निशाना साधा गया। पूर्व मंत्री और BJP के वरिष्ठ विधायक वासुदेव देवनानी ने कहा कि बजट में चाहे कितनी ही घोषणा की जाए, लेकिन ये दोनों एक दूसरे को निपटाने में लगे हैं। कांग्रेस कितनी ही पाताल में चली जाए किसी को कोई चिंता नहीं है। अशोक गहलोत किसी भी तरह सचिन पायलट को आगे नहीं आने देना चाहते हैं। शीर्ष नेतृत्व सचिन पायलट को मीठी गोली देता रहा है। देवनानी ने कहा कि इन दोनों नेताओं का आंतरिक संघर्ष कांग्रेस को पाताल लोक में लेकर जाएगा, इसे कोई रोक नहीं सकता। अशोक गहलोत ने rajasthan में आला कमान को चुनौती दे रखी है। राहुल गांधी ने कहा कि अदानी से कोई संबंध नहीं रखा जाए, तो वही मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अदानी के लिए rajasthan में पलक पावड़े बिछाए हैं। BJP विधायक और प्रवक्ता रामलाल शर्मा ने भी कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि पहले अनुशासनहीनता पर तीन सदस्यीय कमेटी बनाई गई, उसका कोई नतीजा अब तक नहीं निकला है। फिर दोबारा मल्लिकार्जुन खड़गे आए और बेरंग लौटे। शर्मा ने कहा कि कांग्रेस अनुशासनहीनता वाली पार्टी है। देखिए, कांग्रेस को लेकर BJP की चिंता, आप इन इशारों को समझिए। आपको बता दें कि सचिन पायलट ने एक बार फिर से गहलोत के वफादारों पर एक्शन न होने पर सवाल खड़े किए हैं। पायलट ने कहा, मामले में हद से ज्यादा विलंब हो रहा है। rajasthan में हर पांच साल में सरकार बदलने की परंपरा है, ऐसे में कांग्रेस पार्टी को जल्द फैसला करना होगा। आपको बता दें, सचिन पायलट ने कहा कि अनुशासन और पार्टी के रुख का अनुपालन सभी के लिए समान है, व्यक्ति बड़ा हो या छोटा। साथ ही उन्होंने कहा, अनुशासनात्मक समिति तत्कालीन पार्टी प्रमुख सोनिया गांधी के खिलाफ खुली अवहेलना के संबंध में निर्णय में विलंब का सबसे अच्छा जवाब दे सकते हैं।
जैसे ही सचिन पायलट ने आलाकमान से जल्द कार्रवाई की बात कही तो पायलट गुट फिर से एक्टिवेट हो गया। पायलट खेमे के विधायक खिलाड़ी लाल बैरवा ने पायलट से मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए प्रदेश में नेतृत्व परिवर्तन के संकेत दिए और कहा कि आने वाले चुनाव में सत्ता वापसी के लिए पायलट ही तारणहार है। उन्होंने कहा कि राजस्थान कांग्रेस में सचिन पायलट वर्किंग कैपिटल और गहलोत फिक्स डिपॉजिट है। सत्ता में आने के लिए पायलट का सीएम बनना जरूरी है। वहीं गहलोत गुट के मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास ने कहा है कि बयान पर बयान देने से चर्चाएं ज्यादा बढ़ती हैं, हम चुनाव के मैदान में गहलोत सरकार के बजट और योजनाओं को लेकर उतरेंगे। अब देखिए आप, BJP के विधायक और नेता कोई बात कहते हैं कांग्रेस के बारे में तो ये बहुत ही गंभीरता से लिए जाने वाला विषय है। सचिन पायलट जब कहते हैं कि बहुत देरी हो रही है, चुनाव का वक्त नजदीक है, तो भी समझने वाली बात है। वो अपनी पार्टी को भी इशारा कर रहे हैं और ये बात सही है कि खिंचते खिंचते मामला बहुत खिंच गया है। क्या इस बार भी चुनाव के बाद का इंतजार सचिन पायलट करेंगे? जनता के बीच में अब जाना है, अब जनता को भी जवाब देना है। टिकट किसके चेहरे पर मिलेगा, यानी कि कौन सा व्यक्ति होगा कांग्रेस का या BJP का जिनको टिकट मिलेगा, वो उनके नेताओं पर या गुट के गुट के चेहरे पर डिपेंड करता है। आप ये भी देखिए कि वसुंधरा राजे सिंधिया को अभी तक खुलकर सामने नहीं रखा गया है। हालांकि सतीश पूनिया और वसुंधरा राजे सिंधिया में से कौन होगा इसकी चर्चाएं बहुत ही स्वाभाविक चर्चाएं हैं। दोनों ही दिग्गज नेता हैं, पूर्व मुख्यमंत्री हैं, एक प्रदेश के अध्यक्ष हैं। gulab chand कटारिया की भी चर्चा होती थी, केंद्र से किसी की पैराशूट लैंडिंग होगी ये भी कहा जाता था। ऐसी बहुत सी बातें चलती हैं, लेकिन सरप्राइजिंगली बहुत सारे चेहरे आगे होते हैं और इसमें सबसे बड़ा सरप्राइज हो सकता है कि क्या सचिन पायलट के लिए भी उम्मीद की एक किरण सामने दिखाई पड़ती है। क्या सचिन पायलट वो काम जो ज्योतिरादित्य सिंधिया ने और जिसके लिए शिवराज सिंह चौहान ने उनका धन्यवाद दिया था और कहा था कि मैं अगर मुख्यमंत्री हूं तो सिंधिया की वजह से हूं, ये उनका एक दो दिन पहले का स्टेटमेंट है। और ऐसे में राजस्थान में क्या वो प्रयास फिर से दोहराया जा सकता है? बेशक ये चुनाव के पहले का होगा। BJP का फायदा क्या है? BJP का फायदा ये है कि उनको अभी किसी का चेहरा घोषित नहीं करना पड़ेगा। और एक बहुत बड़ा बेल्ट, पिछली बार राजस्थान में जो जीत मिली थी कांग्रेस को, उसमें सचिन पायलट और उनके क्षेत्र का विशेष योगदान रहा था। सचिन पायलट के क्षेत्र में प्रधानमंत्री मोदी अभी एक बड़ी योजना को का लोकार्पण करके गए। तो कुल मिलाकर ये ऐसी योजनाएं और ऐसा क्षेत्र है जिस पर BJP की नजर है। BJP गुर्जर वोट बैंक को अपनी तरफ लाना चाहती है। सचिन पायलट एक युवा नेता है, संभावनाशील नेता है राजस्थान में। तो क्या BJP की नजर अब सचिन पायलट पर लगी हुई है? सचिन पायलट भी इस बात का इंतजार कर रहे हैं। अशोक गहलोत अपनी कुर्सी छोड़ने को तैयार नहीं है, वो तो अड़ गए। अशोक गहलोत ने आप आप अंदाजा लगा सकते हैं, जब सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे उस समय अध्यक्ष भी नहीं थे, इन लोगों को कुछ नहीं समझाया, इनकी बात को उन्होंने एक तरफ रखते हुए अपने पद पर बना रहना जो है उसको ज़्यादा महत्वपूर्ण माना है। और तमाम राजनीतिक विश्लेषक कहते हैं, खुद कांग्रेस में भी ये सुर जो है सचिन पायलट गुट की तरफ से सुनने को मिलते हैं कि ये खुली बगावत थी, इसको बगावत कहा भी जाता है, अनुशासनहीनता, इसको अनुशासनहीनता माना भी कांग्रेस ने। किसी को कहने की जरूरत नहीं है कि गहलोत के विधायकों ने जो कुछ किया वो अनुशासनहीनता थी, और सिर्फ अनुशासनहीनता नहीं बल्कि खुली बगावत थी, अपने इस्तीफे सौंप दिए थे, हालांकि बाद में वापस करवाए गए जब रंधावा अभी प्रभारी बने। अजय माकन ने इस्तीफा दिया, सबसे बड़ा सबूत, इससे बड़ा सबूत क्या चाहिए। ये सारी चीजें इस ओर इशारा करती हैं कि गहलोत ने आमने सामने की लड़ाई आला कमान से शुरू कर दी है और आला कमान की स्थिति नहीं कि गहलोत को हिला पाए। सचिन पायलट देख रहे हैं कितने मजबूर हैं, अगर कोई कठोर निर्णय नहीं ले पाते तो सचिन पायलट फिर अशोक गहलोत के साथ तो पॉलिटिक्स कर नहीं पाएंगे, अशोक गहलोत उनको बढ़ने ही नहीं देंगे। कभी पहले ही कह चुके हैं कि जिसके पास दस विधायक नहीं वो कैसे मुख्यमंत्री बन जाएगा। अगले चुनाव में भी हमारा चेहरा खुल के कह रहे हैं वो तो, जब ये सारी बातें कह रहे हैं तो सचिन पायलट के लिए कोई संभावना कम से कम अशोक गहलोत के रहते रहते तो दिखाई नहीं पड़ रही है। अब क्या सचिन पायलट ऐसे में BJP का रुख कर सकते हैं? बहुत बड़ा सवाल है। आपको क्या लगता है सचिन पायलट पर ये जो BJP के नेताओं के जितने बयान आ रहे हैं ये इस ओर इशारा करते हैं कि कहीं ना कहीं सचिन पायलट को BJP अपने खेमे में लाना चाहती है और इसके लिए अपरोक्ष रूप से कुछ इशारे किए जा रहे हैं। आप अपनी राय जरूर रखें।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।